नमस्कार, Apani Jodi में आपका स्वागत है। महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए संविधान में कई धाराओं का प्रावधान है, तो जानिए ऐसी ही कुछ धाराओं के बारे में जो अन्याय के खिलाफ महिलाओं के लिए काफी असरदार हैं। पहला, अगर कोई महिला के लिए अभद्र भाषा, गाने या आपत्तिजनक इशारे का इस्तेमाल करता है तो महिला को शिकायत करने का अधिकार है। सही पाए जाने पर दोषी को तीन महीने तक की सजा होती है। दूसरा, किसी महिला पर अगर जबरन गर्भधारण या गर्भपात के लिए दबाव बनाया जाता है तो ये अपराध है। महिला की बिना सम्मति के ऐसा करना असंभव है। इसके लिए महिला को मजबूर करने पर धारा 312 और 315 के तहत 3 से 10 साल तक की सजा का प्रावधान है। तीसरा, कोई भी महिला अपने सामान, गहने आदि रखने के लिए यदि किसी को देती है और वो उसे वापस नहीं मिलता तो इसके लिए कानून में प्रावधान है। वो धारा 406 के तहत अपनी शिकायत दर्ज करवा सकती है। चौथा, अगर कोई व्यक्ति शादी का झांसा देकर महिला का शारीरिक और मानसिक शोषण करता है तो धारा चार सौ तिरानवे के तहत महिला अपनी शिकायत दर्ज करवा सकती है। आरोप सही पाए जाने पर तीन साल तक की सजा का प्रावधान है। पांचवा, महिला को प्रताड़ित करना और आत्महत्या के लिए उकसाना गंभीर अपराधों में शुमार है। संविधान की धारा 306 के तहत दोषी व्यक्ति को 10 साल तक की सजा का प्रावधान है। छठा, कानून ये ताकत देता है कि कोई भी व्यक्ति महिला के मान सम्मान को ठेस नहीं पहुंचा सकता। किसी महिला की मर्यादा खत्म करने पर दो साल तक की सजा का प्रावधान है। सातवां, पीड़ित महिला को अधिकार होता है कि वो अपनी पहचान और खुद से जुड़ी जानकारियों को गुप्त रख सके। अगर कोई उल्लंघन करता है तो इसकी सजा दो साल तक की हो सकती है। तो ये थे महिलाओं से जुड़े कुछ कानून जिन्हें आपको जानना जरूरी है। इसके अलावा और भी कई कानून हैं जिन्हें हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।